Hey guys, welcome back to my channel Bansal Biology. ये वीडियो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि Ph.D. करने के लिए सोच रहे हैं, तो यहाँ पर यूजीसी की तरफ से कुछ मिनिमम स्टैंडर्ड्स और प्रोसीजर चेंज किए गए हैं, कुछ नए स्टैंडर्ड और रेगुलेशंस आए हैं जिनके बारे में हम बात करने वाले हैं। आप देख सकते हैं 15/11/2022 को ये पब्लिश हुआ था। इसमें यहाँ पर इन्होंने बता रखा है कि 7 नवंबर को जो इन्होंने ऑफिशियल बातें बताई थी, नोटिफिकेशन बनाया था, वो सब अब यहाँ पर क्या हो चुके हैं, वो सब यहाँ पे रेगुलेट हो चुके हैं, वो सब चीज़ें अब यहाँ पे होने वाली हैं। तो अगर हम यहाँ पर अच्छे से देखें कि क्या आया तो उस नोटिफिकेशन में क्या-क्या था, तो हम यहाँ पे इस तरीके से चलते हैं नीचे। पहले यहाँ पे हिंदी में सब कुछ बताया गया है और फिर यहाँ पे सब कुछ इंग्लिश में मेंशन किया गया है। तो हम यहाँ पे यहाँ से पढ़ने की शुरुआत करते हैं। तो क्या किया है, university grant commission notification 7 नवंबर 2022 को यहाँ पर हम जितनी भी चीज़ें चेंज हुई है मेन मेन उन सभी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ जो हमारे काम की है वो है eligibility criteria for admission to the Ph.D. Programme. अगर हम यहाँ पे देखें, जिन जिन कैंडिडेट ने कंप्लीट कर लिया है 1 ईयर या फिर 2 semester masters degree programme after 4 year या फिर 8 सेमेस्टर बैचलर्स डिग्री प्रोग्राम, वो यहाँ पर Ph.D. के लिए एलिजिबल है। कौन? जिन्होंने 1 साल या 2 सेमेस्टर एम एस, मास्टर्स डिग्री कर लिया है विद 4 ईयर या फिर 8 सेमेस्टर बैचलर्स डिग्री, या फिर जो अपना नॉर्मल होता है कि 2 साल मास्टर्स डिग्री होती है आफ्टर 3 ईयर बैचलर्स, वो यहाँ पे कर सकते हैं अप्लाई। कब? अगर उनके 55% एग्रीगेट है या फिर इक्विवेलेंट ग्रेड पॉइंट है तो 5% मार्क्स का रिलैक्सेशन दिया जाएगा इन्हीं सब कैटेगरीज को। इसके अलावा यहाँ पर बोला गया है कि अगर आप यहाँ पे 4 ईयर या फिर 8 सेमेस्टर बैचलर्स डिग्री के बाद कैंडिडेट सीक कर रहे हैं तो फिर आपके मिनिमम 75% एग्रीगेट होने चाहिए या फिर इक्विवेलेंट ग्रेड होने चाहिए। सेम 5% रिलैक्सेशन दिया जाएगा एज यूजुअल। अगर हम यहाँ पे आगे देखें तो candidate who have completed the MPhil programme with at least 55% marks in aggregate और its equivalent grade in a, in a point scalar wherever. यहाँ पे बोला गया है कि जिनकी एमफिल डिग्री हो गई है वो Ph.D. करना चाहते हैं तो उनके लिए भी सेम चीज़ है कि एटलीस्ट 55% मार्क्स यहाँ पे उनके एग्रीगेट में होने चाहिए। इसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें तो सेम चीज़ है कि 5% का यहाँ पर आपको रिलैक्सेशन दिया जाएगा। इसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें ड्यूरेशन ऑफ द प्रोग्राम में, तो ड्यूरेशन ऑफ प्रोग्राम क्या है, अभी तक हमने किसके बारे में बात कर लिया, अभी तक हमने एलिजिबिलिटी के बारे में बात कर लिया। अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं ड्यूरेशन ऑफ द प्रोग्राम में। तो मिनिमम ड्यूरेशन जो होने वाला है Ph.D. का रहेगा 3 साल और मैक्सिमम होने वाला है 6 साल, 3 से 6 साल हो सकता है। यहाँ पर इन्होंने इसके अलावा ये बोला है कि इसके अलावा यहाँ पर, अ, 2 ईयर आप एडिशनल ले सकते हो री, री रजिस्ट्रेशन करके, और फिर मैक्सिमम आपका 8 साल तक जा सकता है, लेकिन ये स्पेशल कंडीशन में आपको री रज-, अ, री, री रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा।
फीमेल कैंडिडेट्स हैं या फिर पर्सनल विद डिसेबिलिटी है जिनका 40% से ज़्यादा डिसेबिलिटी है, उनको एडिशनल 2 इयर्स दिया जा सकता है। However the period will be not exceeded after 10 years, मतलब 10 इयर्स तक हो जाना चाहिए। इसके अलावा फीमेल्स के लिए एक बहुत अच्छी चीज़ है कि जो फीमेल है मेटर्निटी लीव में जाना चाहती हैं, चाइल्ड केयर लीव में जाना चाहती हैं, उनको 240 डेज, अप टू 240 डेज की, अ, ड्यूरेशन के लिए आपको लीव मिल सकती है इन योर Ph.D. प्रोग्राम। इसके आगे अगर हम यहाँ पे जाएँ तो प्रोसीजर ऑफ एडमिशन क्या है। प्रोसीजर ऑफ एडमिशन यहाँ पर यह है कि जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट है वो आपको फेलोशिप या स्कॉलरशिप के बेसिस पे ले सकते हैं, जैसे कि UGC NET आपका क्लियर है या फिर UGC CSIR NET clear है या फिर गेट क्लियर है या फिर CEED क्लियर है। इनमें से कोई अगर आपका national examination, national level test clear है, कोई और भी अगर आपका क्लियर है तो आपका फिर इंटरव्यू होगा और उसके बेसिस पे आपको लिया जा सकता है। इसके अलावा इन्होंने यहाँ पर बोला है कि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट में admit students through an entrance test conducted at level of, मतलब कि वो अपना खुद का एक एंट्रेंस टेस्ट भी कंडक्ट कर सकते हैं, जिसमें यहाँ पर सिलेबस के हिसाब से the entrance test syllabus shall consist of 50% research methodology होगी और 50% सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा। 100% में से 50% जाएगा रिसर्च को और 50% जाएगा सब्जेक्ट स्पेसिफिक टॉपिक्स को। स्टूडेंट्स जिन्होंने 50% मार्क्स सिक्योर किए इस एंट्रेंस टेस्ट में वो एलिजिबल होंगे इंटरव्यू के लिए। 5% वंस अगेन रिलैक्सेशन दिया जाएगा इन सभी को। यहाँ पर इंस्टीट्यूट जो है डिसाइड कर सकता है कि उनको कितने नंबर ऑफ Ph.D. स्टूडेंट्स को बुलाना है। इसके अलावा जो अगर हम यहाँ पे देखें तो selection of candidate will be based on the entrance test conducted by HEA। और वेटेज ऑफ 70% दी जाएगी इंटरव्यू को, सॉरी 70% दिया जाएगा एंट्रेंस टेस्ट को और 30% दिया जाएगा इंटरव्यू या फिर वाइवा वॉइस को। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे देखें तो बोला गया है कि जो यूनिवर्सिटीज है उनको अच्छे से इन्फॉर्म करना पड़ेगा, एक प्रोस्पेक्टस देना पड़ेगा अपनी वेबसाइट पे और सारी पॉलिसी माननी पड़ेगी। ये सब इंस्टीट्यूट के लिए इन्होंने दिया हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे दिया हुआ है कि रिसर्च स्कॉलर या फिर सॉरी रिसर्च सुपरवाइजर को सुपरवाइजर कौन हो सकते हैं, ये सब उन्होंने मेंशन किया है, यहाँ पे सुपरवाइजर से रिलेटेड है। इसके अलावा इन्होंने बताया गया है प्रो-, अ, अ, प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर 8, 6 और 4 यहाँ पे स्कॉलर्स को रख सकते हैं, यानी कि प्रोफेसर रख सकते हैं 8 स्कॉलर को, एसोसिएट प्रोफेसर रख सकते हैं 6 को और असिस्टेंट प्रोफेसर रख सकते हैं 4 स्कॉलर्स को। तो ये सब यहाँ पे बोला गया। इसके बाद यहाँ पे बोला गया कि अगर एक फीमेल को रीलोकेट होना पड़ता है शादी या किसी और रीजन की वजह से, तो वो अपना जो स्को-, वो जो अपनी रिसर्च है वो एक इंस्टीट्यूट से दूसरे इंस्टीट्यूट में यहाँ पर क-, ट्रांसफर करवा सकती है। जैसे कि इन्होंने बोला है research data shall be allowed to transfer, यहाँ पर एक जगह से दूसरी जगह वो रिलोकेट कर सकती है, ट्रांसफर कर सकती है। यहाँ पर सिर्फ वो एक कंडीशन में नहीं कर पाएगी, अगर उसको पेरेंट इंस्टीट्यूट से कोई फंडिंग एजेंसी से अगर उसको फंडिंग मिल रही है तो फिर वो इस कंडीशन में नहीं कर सकती है ट्रांसफर, और एल्स she can transfer. उसी के साथ साथ एक और बात है कि उसको पेरेंट इंस्टीट्यूट को सारे क्रेडिट्स देने पड़ेंगे अपने रिसर्च के, जितने भी उनको हैं रिसर्च के जितने भी क्रेडिट्स उनको लगते हैं कि देने चाहिए उनको पेरेंट इंस्टीट्यूट को देने पड़ेंगे।
इसके अलावा इन्होंने बता रखा है कि कोर्स वर्क में किस तरीके से क्रेडिट होगा। यहाँ पर इन्होंने बताया है the credit requirement for the PhD course work is minimum of 12%। उसके अलावा जो पीएचडी स्कॉलर्स होंगे उनको यहाँ पर टीचिंग के लिए ट्रेन किया जाएगा। Teaching right, teaching education writing related इनको यहाँ पे किया जाएगा ट्रेन। तो यहाँ पर 4 to 6 hours per week of teaching, uh, research assistantship for conducting tutorial वगैरह या उनको दिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे बोला गया है a PhD scholar must obtain a minimum of 55% और इक्विवेलेंट ग्रेड उनको होना चाहिए एटलीस्ट। तो ये सब यहाँ पे इन्होंने कुछ चीजें मेंशन की है। इसके अलावा यहाँ पर बोला है PhD through part time mode. PhD through part time mode भी आपको दिया जा रहा है। पार्ट टाइम मोड यहाँ पे है जिसमें यहाँ पर क्या बोला गया है, आप पार्ट टाइम कर सकते हैं पीएचडी, लेकिन आपको हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट को एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देना पड़ेगा through the candidate for a part time PhD program from the appropriate authority in the organisation where candidate is employed. समझो आप किसी एक कंपनी में एम्प्लॉयड हो तो एक कंपनी को यहाँ से आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपको एक कंपनी से लेना पड़ेगा और उसको आपको उस इंस्टीट्यूट में देना पड़ेगा जिसमें आप पीएचडी करना चाहते हैं। The candidate is permitted to pursue studies on a part-time basis. His, her official duties permit him, her to devote sufficient time to research. If required, he, she will be relieved from the duty. तो ये सारी चीजें यहाँ पे जो एक कंपनी है वो आपको देनी चाहिए। उसके अलावा यहाँ पे लिखा हुआ है higher education institute shall not offer MPhil, मतलब अब एमफिल यहाँ पर एमफिल डिग्री नहीं दी जाएगी। तो ये सब कुछ चेंजेस हैं गाइस जो आए हैं। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके बारे में अगर आपको और पढ़ना है तो इसका Link जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे यूजीसी की, आप यहाँ पे आके पढ़ सकते हैं। So all the very best guys, take care, bye bye.